Hello friends, आज आप मेरे साथ इस वीडियो में बुकरम से कुछ नेक डिज़ाइन कट करना सीखने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर और साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने बुकरम को डबल फोल्ड कर लिया है और ये डबल फोल्ड किया मैंने 8.5 इंच में। इसी तरीके से इस साइड मैंने डबल फोल्ड में रखा है 4.5 इंच। तो सबसे पहले चौड़ाई, तो ये आपके चेस्ट के अकॉर्डिंग आपको लेनी है। अगर नॉर्मल चेस्ट है तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 3 इंच लगभग और लंबाई में मैंने इसे लिया है 7.5 इंच। तो ये डिज़ाइन पर डिपेंड करता है और साथ ही चेस्ट पर भी डिपेंड करता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम एक निशान लगाएंगे बिल्कुल स्ट्रेट सीधा, ये चलेंगे हम 4.5 इंच तक। उसके बाद इस साइड से ये हमें लेना है लगभग 0.75 इंच और इस साइड से वापस हम उतना ही लेंगे 0.75 इंच और उसके बाद एक बार और वापस से हमें यहाँ पर लेना है 0.75 इंच तक। तो इस तरीके से सीढ़ियाँ बन जाएगी। अब यहाँ पर जो नीचे बचा है गैप, यहाँ पर हमें इस तरीके से ये शेप ड्रॉ करना है। तो ये जो नेक है आप कुर्ती पर फ्रंट में बना सकते हैं या किसी ब्लाउज़ में आप इसको बैक में भी बना सकते हैं, इसका साइज़ बड़ा करके। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैंने गोलाई दे दी है 0.5 इंच। अब ये बुकरम का मार्जिन ये रख रही हूँ मैं 1 इंच, आप इसे थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं, इस मार्जिन में कोई वो नहीं है। तो ये 1-1 इंच मैंने रख लिया है। तो आप भी इस तरीके का डिज़ाइन अपने कुर्ती में या ब्लाउज़ पर कहीं पर भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और भी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.